हेलो दोस्तों, नमस्कार। बीएसएफ खुली रैली भर्ती 2023 वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक निवेदन होगा कि वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। कौन कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, कौन से नहीं, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। बस वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहिएगा। दोस्तों यहाँ पे आप सभी को बताएंगे कि ये जो खुली भर्ती निकल के आई है, कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, इस भर्ती में उम्र सीमा यानी कि आयु सीमा क्या निर्धारित की गई है, कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, कौन कौन से कैंडिडेट फॉर्म फिल कर पाएंगे, ऑनलाइन माध्यम से या ऑफलाइन। आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पर इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी दिखाने वाले हैं कि ये फॉर्म किस तारीख से स्टार्ट होगा। आप सभी को सारी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। दोस्तों इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट भी शुरू हो चुकी है, कैसे फॉर्म फिल करना होगा सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आइए बात कर ली जाए, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि बीएसएफ खुली रैली भर्ती निकल के आ चुकी है। पद यहाँ पे कांस्टेबल के यानी कि कांस्टेबल पद यहाँ पे निर्धारित किए गए हैं। योग्यता आप देख पा रहे होंगे जो कि सिंपल दसवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। लास्ट डेट 20 जुलाई 2023 होने वाली है। ऑनलाइन आवेदन कैसे करना होगा सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में देने वाले हैं। दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सभी को ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया गया है यहाँ पे आप सभी को लेके आ चुके हैं। वहाँ पे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि यहाँ पे post name BSF constable GD के पदों पर भर्ती निकाली गई है और यहाँ पे एंट्री नेम बीएसएफ रैली यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सात दो हज़ार तेईस बैच यहाँ पे है यानी कि निर्धारित किया गया है। बीएसएफ जीडी कांस्टेबल के पदों पर भर्ती निकाली गई। एनसीसी आपको कंप्लीट किया होना होगा या नहीं ये भी आप सभी को बताएंगे। दोस्तों एनसीसी अगर आपके पास कंप्लीट नहीं, अगर आप एनसीसी का सर्टिफिकेट आप सभी के पास नहीं है तो इस फॉर्म को फिल करने के लिए शॉर्टकट भी रास्ते हैं, हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं। फॉर्म को फिल करके भी आप सभी को दिखाएंगे। तो यहाँ पे आइए बात कर लीजिए दोस्तों कि ये जो भर्ती निकाली गई है इसमें कितनी एज लिमिट और भर्ती का नाम क्या होने वाला है, जॉब आपकी कहाँ लगेगी, ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे या नहीं, आपको बताने वाले हैं। ऑर्गेनाइजेशन नेम यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि Border Security Force यानी कि बीएसएफ, यहाँ पे बीएसएफ का मतलब है कि Border Security Force. तो यहाँ पे जॉब कंट्री यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, डिफेंस जॉब यहाँ पे निर्धारित की गई है, जॉब कैटेगरी और who can apply यहाँ पे ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट किसी भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हों वो भी इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। वैकेंसी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि ओपन रैली यानी कि खुली रैली भर्ती निर्धारित की गई है। कितने पोस्टों पर निकाली गई है आप सभी को ये भी बताएंगे। एप्लीकेशन मोड यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से फिल कर पाएंगे। इस भर्ती में सबसे अच्छी बात यह है कि जेंडर यहाँ पे मेल और फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। जॉब लोकेशन यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि ऑल ओवर इन इंडिया यानी कि इंडिया के किसी भी कोने से आप बिलोंग कहीं से भी कर रहे हैं तो आप इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। इंडिया के किसी भी कोने में आपकी जॉब कहीं भी लग जाएगी। यहाँ पे आपको बता दें दोस्तों जो कि इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए फ़ीस कितना लगेगी तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो कि ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट के लिए फ़ीस बिल्कुल फ्री है।
यहाँ पे बीएसएफ कांस्टेबल वैकेंसी के बारे में बात कर लीजिए, एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में चेक कर पा रहे होंगे जो कि एज लिमिट यहाँ पे बीएसएफ कांस्टेबल के लिए जो भर्ती निकाली गई उसमें अठारह से पच्चीस वर्ष यानी कि अठारह वर्ष से पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। S C S T candidate को यहाँ पे एज में छूट के बारे में आपको बता दी जाए तो एज में काउंटिंग यहाँ पे एक फरवरी दो हज़ार तेईस से की जाएगी। एज में छूट S C S T O B C candidate को बिल्कुल छूट दिया जाएगा, जो कि S C S T candidate को पाँच वर्ष का छूट और ओबीसी कैंडिडेट को बिल्कुल तीन वर्ष का छूट दिया जा रहा है। दोस्तों आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करना होगा, कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, ये भी आप सभी को दिखाने वाले हैं। तो बीएसएफ कांस्टेबल भर्ती की एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो आपको बता ही दिया कि जो कि सिंपल दसवीं और बारहवीं के पास कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। अगर आप यहाँ पे दोस्तों आप सभी को बता दें कि सब्जेक्ट में आपको यानी कि बारहवीं की परीक्षा जो पास किए हैं उसमें किसी भी सब्जेक्ट में आपके कम से कम पैंतालीस परसेंट सारे सब्जेक्ट में मार्क्स होने चाहिए। बीएसएफ कांस्टेबल एसआई पोस्ट के लिए जो भर्ती निकाली गई उसमें फिजिकल टेस्ट के बारे में आइए बात कर ली जाए तो हाइट यहाँ पे एक सौ छाछठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट की, फीमेल की एक सौ बावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे आइए बात कर ली जाए यहाँ पे all north Indian zone candidate के लिए यहाँ पे मेल के बारे में बात करेंगे तो एक सौ साठ सेंटीमीटर और यहाँ पे बात कर ली जाए चेस्ट तो सेवेंटी सेवन प्लस फाइव यानी कि स्पेंड करने पर आपका सेवेंटी फाइव का चेस्ट होना चाहिए। और यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बात कर ली जाए तो आप देख पा रहे होंगे जो कि पोस्ट ने मैं आपको आपको बता ही दिया कि जीडी कांस्टेबल है। टोटल पोस्ट यहाँ पे ओपन रैली भर्ती है यानी कि खुली भर्ती निकाली गई है। स्टार्टिंग डेट भी आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पर इसी यानी कि इसी नोटिफिकेशन में आप सभी को लास्ट में दिखाने वाले हैं। यहाँ पे आइए बात कर ली जाए कुछ यहाँ पे जो यहाँ पे ये भर्ती की रनिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे जो कि यहाँ पे कैटेगरी मेल और यहाँ पे फीमेल निर्धारित किए गए हैं। रनिंग आप देख पा रहे होंगे जो कि मेल कैंडिडेट के लिए रनिंग बिल्कुल पाँच घंटे यानी कि पाँच किलोमीटर टोटल चौबीस मिनट में कंप्लीट करना होगा, यानी कि total five kilometre twenty four minutes में कंप्लीट करने होंगे। और लॉन्ग जंप यहाँ पे इलेवन फीट थ्री इंच यानी कि ग्यारह फुट तीन इंच आपको कूदना होगा, यानी कि लॉन्ग जंप लगानी होगी। हाई जंप यानी कि ऊंचाई की जंप यहाँ पे चार फीट यानी कि चार फीट आपको कूदना होगा ऊंचाई की जंप। फीमेल कैंडिडेट की बारे में बात करेंगे रनिंग की तो 160 सेंटीमीटर की यानी कि एक सोलह सौ किलोमीटर यानी कि one point one point six kilometre की आपकी रनिंग होने वाली है, वो भी टोटल आठ मिनट तीस सेकंड में कंप्लीट करनी होगी सोलह सौ मीटर की रनिंग। और यहाँ पे लॉन्ग जंप नौ फीट तीन इंच इनको कूदना होगा, हाई जंप तीन फीट तीन इंच इनको कूदना होगा दोस्तों। और यहाँ पे आइए बात कर लीजिए इस फॉर्म को फिल करने के लिए कौन कौन से दस्तावेज आपके लगने वाले हैं तो आप देख पा रहे होंगे photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट वो भी सिंपल और सिंपल बारहवीं का पास कंप्लीट सर्टिफिकेट आप सभी के पास होना चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र और अधिवास प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि अधिवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए। PAN card and Aadhaar card भी आपके पास होना चाहिए दोस्तों। आधार कार्ड नहीं है तो कोई दूसरा डॉक्यूमेंट लगा के इस फॉर्म को प्रूफ यानी कि आवेदन आप कर पाएंगे। हिंदी माध्यम से आप देख पा रहे होंगे जो कि बीएसएफ की भर्ती के लिए क्या-क्या दस्तावेज लगेंगे तो फोटो और यहाँ पे सिग्नेचर लाइट कलर फोटो यहाँ पे आपके लगने वाले हैं। शैक्षिक प्रमाण पत्र यानी कि आपकी परीक्षा सिंपल बारहवीं के पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। जाति प्रमाण पत्र, पैन कार्ड, आधार कार्ड, यही प्रूफ यानी कि आईडी आपके पास होनी चाहिए। बीएसएफ भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट, यहाँ पे रिटन एग्जाम यानी कि लिखित परीक्षा और लास्ट में आप सभी को फाइनल मेरिट भी दी जाएगी। How to apply यानी कि फॉर्म को कैसे आवेदन करना होगा, इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट क्या होने वाले है यह भी आप सभी को बताने वाले हैं। कैंडिडेट के लिए ऑनलाइन की स्टार्टिंग डेट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि दस छः दो हज़ार तेईस है और यहाँ पे लास्ट डेट इसकी सोलह छः दो हज़ार तेईस निर्धारित की गई है। यहाँ पे आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पर दिखा ही दिए दोस्तों, और यहाँ पे हिंदी माध्यम से आपको बताएंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि दस छः दो हज़ार तेईस से सोलह छः दो हज़ार तेईस तक ऑनलाइन आवेदन की स्टार्टिंग और लास्ट डेट निर्धारित की गई है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो कि इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे स्टार्टिंग डेट इस भर्ती की दस जून दो हज़ार तेईस है, लास्ट डेट यहाँ पे सोलह जून दो हज़ार तेईस है। रैली की स्टार्टिंग डेट तो आपको पता ही होगा, यानी कि रैली स्टार्ट आपको आपकी रैली स्टार्ट जुलाई में हो जाएगी। एडमिट कार्ड एग्जाम डेट की अभी तक कोई भी जानकारी नहीं मिली है। जैसे ही कोई भी जानकारी मिलेगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आप सभी को एक ज़रूरी बात बता दी कि आप किस राज्य और जिले से बिलोंग करते हैं, आप अपने राज्य और जिले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए ताकि आपके राज्य और जिले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सकें। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।